दोस्तों, मेरा नाम है kumkum binwal। कल से जब से खबर आई है कि Adani Group ने NDTV में 29.18 शेयर्स एक्वायर कर लिए हैं, पूरी दुनिया को मानो ravish kumar की चिंता हो गई है। ravish kumar NDTV छोड़ देंगे, ravish kumar ने एनडीटीवी से इस्तीफा दे दिया है। कुछ लोगों ने तो ravish kumar का बाकायदा यूट्यूब चैनल बना लिया, तमाम तरह की मीम्स बनाए गए, मजाक उड़ाया गया और ये कहा गया कि अब ravish kumar क्या करेंगे। जब ये सब कुछ हो रहा था तो ravish kumar आराम से अपने रोज की तरह अपने चैनल में प्राइम टाइम का प्रोग्राम कर रहे थे, जिसमें वो सरकार से वैसे ही सवाल पूछ रहे थे जैसे वो पूछते रहे हैं। लेकिन जब लगातार सोशल मीडिया में ravish kumar की इस्तीफे की अफवाह उड़ी, तब ravish kumar खुद सामने आए और उन्होंने अपने इस्तीफे की खबरों पर क्या कहा है, सुनिए। माननीय जनता, मेरे इस्तीफा देने की बात ठीक उसी तरह अफवाह है जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुझे इंटरव्यू देने के लिए तैयार हो गए हैं और अक्षय कुमार बम्बैया आम लेकर गेट पर मेरा इंतजार कर रहे हैं। आपका ravish kumar, दुनिया का पहला और सबसे महंगा जीरो टीआरपी एंकर। तो अपने इस पोस्ट से ravish kumar ने क्लियर कर दिया कि वो इस्तीफा नहीं दे रहे हैं और एनडीटीवी में वो जिस तरह से काम करते रहे हैं वो करते रहेंगे। ravish kumar की एक बात मुझे इस बीच याद आती है जो उन्होंने कुछ साल पहले कार्यक्रम के दौरान कही थी, जब उनसे पूछा गया था कि अगर आपका प्रोग्राम या आपका चैनल बंद हो गया तो आप क्या करेंगे, तो उन्होंने कहा था कि कोई ज़रूरी है कि टीवी पर बैठकर ही न्यूज़ पढ़नी है, यहाँ खड़े होकर न्यूज़ पढ़ देंगे, सड़क पर खड़े होकर न्यूज़ पढ़ देंगे, कुछ नहीं होगा तो बाथरूम में न्यूज़ पढ़ देंगे जैसा गाना गाते हैं। दोस्तों, ravish kumar जैसे पत्रकारों के लिए भले टीवी में कम ऑप्शंस हों, लेकिन डिजिटल में एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म उनका इंतजार कर रहा है। कल से बहुत सारे लोग यूट्यूब में वो आने वाले हैं, उनका अपना यूट्यूब चैनल खोल, खुलने जा रहा है और अब तो यूट्यूब, अ, में वीडियोस डालने के अलावा उनके पास कोई चारा नहीं रहेगा, ये कहकर उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। मैं उन लोगों को ये जवाब दे दूं कि यूट्यूब दुनिया के सबसे बड़े डिजिटल प्लेटफॉर्म्स में से आज एक है। सबसे बड़ी बात यूट्यूब में काम करने को लेकर, अ, जो मेरा एक्सपीरियंस है वो ये है कि भले ही आपको बहुत आलीशान दफ्तर नहीं मिलता, बहुत बड़ी टीम नहीं मिलती, लेकिन आपको आज़ादी मिलती है। और सबसे महत्वपूर्ण, आप अपने रेवेन्यू के लिए, अपने खर्चों के लिए किसी के मोहताज नहीं होते हैं। कंटेंट अच्छा होगा तो दर्शक आपको देखेगा, दर्शक आपको देखेगा तो रेवेन्यू आएगा और आपके खर्चे चलते रहेंगे। यहाँ किसी की डांट डपट नहीं है, यहाँ किसी का डर नहीं है, सिर्फ आपकी जो ईमानदारी है अपने कंटेंट के प्रति होती है, अपने दर्शक के प्रति होती है। और ravish kumar अगर यूट्यूब में आते हैं तो ये एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म जाहिर तौर पर उनके लिए होगा और मुझे लगता है कि उनकी पत्रकारिता का एक नया अध्याय भी होगा। खास तौर पर वो टीवी एंकर जो ravish kumar के यूट्यूब में आने पर उनका मजाक उड़ा रहे हैं कि अगर, अ, उनकी नौकरी चली गई तो वो यूट्यूब में आएंगे, हालांकि हाल फिलहाल तो वो नौकरी कर ही रहे हैं एनडीटीवी में। तो मैं उनको बता दूं, जितनी उनकी सैलरी नहीं होगी ना, ravish kumar एक महीने में उतना सब्सक्राइबर बेस बना लेंगे। और जहां तक बात है रेवेन्यू की, तो जाहिर तौर पर रेवेन्यू भी बहुत अच्छा कमाएंगे, उन टीवी एंकर से कहीं ज़्यादा, हो सकता है 3 गुना ज़्यादा। आप ravish kumar के अपने इस्तीफे को लेकर इस बयान पर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और दोस्तों, हमारे फ्री जर्नलिज्म को भी आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, वो तभी होगा जब आप thanks के ऑप्शन का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे।